डिफेंस और शिप बिल्डिंग स्टॉक्स में पिछले कुछ दिनों से एक्शन दिखा है और उसी सेक्टर से एक स्टॉक Mazagon ship building 185 shares है उनके पास जो उन्होंने बाईस सौ रुपए प्रति शेयर के दाम पर खरीदे हैं। अक्षय भागवत भी हमारे साथ है। अक्षय, क्या राय होगी आपकी Mazagon Dock पर? फोर सेवन एट थ्री के आसपास स्टॉक कारोबार कर रहा है और उन्होंने 2270 के दाम पर खरीदे हैं, तो काफी अच्छा प्रॉफिट उनको इस पोजीशन पर हुआ है। प्रॉफिट बुक कर लेने की सलाह रहेगी या पिछले कुछ दिनों से जो मोमेंटम दिखा है वो अभी भी कंटिन्यू होगा?
जी। तो मेरे ख्याल से ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है और पहले तो बधाई देना चाहता हूँ कि आपने इतने बढ़िया टाइमिंग की है, 2270 पे अपने लिए करीबन ऑलमोस्ट डबल हो चुका है स्टॉक आपके प्राइस के लेन से ऊपर। तो यहाँ टेक्निकली मैं मंथली चार्ट्स देख रहा हूँ क्योंकि आपका विजन लॉन्ग टर्म का है, तो एक क्लैरिटी मिल पा रही है कि 4000 का एक सपोर्ट नया बेस बन रहा है स्टॉक में और स्टॉक अभी आने वाले दिनों में अगले राउंड ऑफ रैली की तैयारी कर रहा है, जिसके चलते स्टॉक 6500 तक और एक साल के ऊपर के टाइम होराइजन में छू सकता है। तो मेरी राय रहेगी आपको बने रहना है शेयर में, लॉन्ग टर्म का नजरिया है, 4000 का सपोर्ट बेस है। अगर आप ट्रेल स्टॉप लॉस करना चाहे तो आप 3800 ही आपका रिवाइज या ट्रेल स्टॉप लॉस कर सकते हैं, पर कुल मिला के होल्ड है, 6500 तक का टारगेट प्रोजेक्शन है वन ईयर प्लस होल्डिंग से।
तो जैसे कि आपने टारगेट्स देखे होंगे, काफ़ी अच्छे टारगेट्स यहाँ पर हमें इसके देखने को मिल रहे हैं और डेफिनेटली वन ईयर होल्ड करने पे ही आपको एक अच्छा रिटर्न दे सकता है। तो कोई भी बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं है, we are not a SEBI registered. ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए।